नमस्कार, हेडलाइंस Bihar देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। अब एनडीए में जो खटास है वो बढ़ती जा रही है और इसका असर आज जेडीयू के प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक में देखने को मिला है। जिस तरीके से पहले जेडीयू के पूर्व विधायक, मटिहानी के पूर्व विधायक नरेंद्र कुमार सिंह उर्फ बोगो सिंह ने यह कहा कि उन्हें लोजपा ने नहीं बल्कि BJP ने हराया है। वहीं अब नीतीश कुमार ने भी इशारे इशारे में आज बैठक के दौरान BJP पर हमला बोल दिया। उन्होंने सीधे तौर पे कह दिया है कि यहां कौन दोस्त और कौन दुश्मन है ये तो पता ही नहीं चल पा रहा है। हालांकि उन्होंने तमाम बातें कही हैं कि चुनाव के दौरान ही उन्हें बहुत कुछ समझ में आ गया था, लेकिन अब काफी लेट हो चुका है। आपको पता है कि जिस तरीके से इस बार विधानसभा चुनाव का रिजल्ट आया उसके बाद से ही खटास देखने को मिल रही है। बार बार एनडीए में आ, अनबन की खबर सामने आ रही है। तमाम जो जेडीयू के नेता हैं वह लगातार लोजपा पर यह आरोप लगा रहे थे कि लोजपा ने उन्हें काफी क्षति पहुंचाई है। हालांकि लोजपा बार बार नीतीश कुमार का विरोध करते हुए दिख रहा था, लेकिन अब जो खबर आ रही है कि अब लोजपा से नजर हट गई है और अब निशाना जो है वह BJP पर किया जाने लगा है। एक तरफ बार बार यह कही जा रही है कि नीतीश कुमार और BJP के बीच में सब कुछ ठीक है, बार बार दोनों दल के नेता जो हैं वो ये कह रहे हैं कि हम लोगों के बीच में कुछ भी गलत नहीं चल रहा है, कुछ भी खटास की स्थिति नहीं है, सब कुछ सही चल रहा है। Bihar में एक स्थिर सरकार जो है वह बन चुकी है और इस पर कोई भी आरोप जो लगा रहे हैं वो सब गलत है। लेकिन आज जिस तरीके से बैठक में देखने को मिला, नीतीश कुमार ने भी इशारों ही इशारों में BJP पर यह प्रहार कर दिया है, निशाना साध दिया है। कौन दोस्त है और कौन दुश्मन ये समझ में नहीं आता, ये बात कह दी है, जिसके बाद कई तरह की चर्चाएं तेज हो गई है। आज जब बैठक में शामिल होने के लिए बोगो सिंह पहुंचे थे तो उन्होंने सीधे तौर पर कहा था कि लोजपा की औकात नहीं है कि वह जेडीयू को नुकसान पहुंचा पाए, लेकिन ये अगर हम हारे हैं तो इसके पीछे BJP का हाथ है। और ये बातें जो है वह चुनाव के दौरान भी कही जा रही थी कि लोजपा जो है वह BJP के इशारों पर काम कर रही है और लोजपा के नेता वहां सिर्फ प्रत्याशी वहां बने हैं जहां पर जेडीयू जो है अपना प्रत्याशी उतारा है। तो ऐसे में जिस तरीके से चर्चाएं उस वक्त चल रही थी, अब वह चर्चा एक बार फिर से तेज हो गई है। देखने वाली बात होगी कि नीतीश कुमार के इस सांकेतिक जो उन्होंने बात कही है, जिस तरीके से इनडायरेक्ट रूप से उन्होंने BJP पर प्रहार किया है, तो इसको लेकर Bihar की राजनीति में क्या कुछ होता है। आज प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक हुई, आगे क्या कुछ होता है इसको लेकर जो कुछ भी नए अपडेट्स आएंगे हम आप तक पहुंचा रहे हैं।